हर साल दस करोड़ जानवरों को अपने फायदे के लिए मार दिया जाता है। हम ये अक्सर सुनते आ रहे हैं कि जानवर खुद कुछ नहीं बोल पाते, इसलिए किसी भी संकट में उन्हें बचाना हमारी जिम्मेदारी है। लेकिन आज हम आपको ऐसे फैक्ट से रूबरू कराने जा रहे हैं, सुनकर आपको भी काफ़ी हैरानी होगी। लेकिन हमारे लिए बनाए जाने वाली दवाओं की रिसर्च करने के लिए हर साल करोड़ों जानवरों को मार दिया जाता है या फिर जला दिया जाता है। दिलचस्प ये है कि रिसर्च में जानवरों को मारने के लिए Animal Welfare Act को इस मामले में और सरल कर दिया गया है, यानी कि रिसर्च के नाम पर यदि जानवरों को मारा जाता है तो एक्शन नहीं ली जा सकती है। इस वीडियो को हम केवल दस पॉइंट में समझेंगे। अमेरिकन लैब में रिसर्च के नाम पर हर साल दस करोड़ से ज़्यादा जानवरों को जला दिया जाता है, अपंग कर दिया जाता है या फिर उन्हें जहर देकर मार दिया जाता है। जानवरों में सेफ और इफेक्टिव बानवे percent experimental drug human trial में फेल हो जाती है। दवाएं रिसर्च के दौरान बेहद खतरनाक बन जाती है। चूहों, बर्ड्स, रेप्टाइल्स का यूज करने वाली लैब को Animal Welfare Act के तहत मिनिमम सिक्योरिटी से छूट दी गई है। यू एस लैब में यूज किए जाने वाले नब्बे परसेंट जानवरों को टेस्टिंग किए गए जानवरों के ऑफिशियल डेटा में नहीं गिना जाता है। दुनिया का सबसे बड़ा कॉस्मेटिक बाजार वाला यूरोप, इजरायल और भारत ने पहले ही कॉस्मेटिक्स के लिए Animal Testing और न्यू Animal Testing किए गए beauty products की बिक्री या एक्सपोर्ट पर बैन लगा दिया है। Animal Welfare Act के तहत रिजर्व एनिमल्स के साथ अब्यूज और टॉर्चर किया जा सकता है। इसमें प्रोविजन फॉर लीगल एक्शन भी नहीं है। ह्यूमन सोसाइटी के अनुसार एक पेस्टिसाइड रजिस्ट्रेशन के लिए पचास से ज्यादा एक्सपेरिमेंट्स करने की जरूरत होती है। इसके लिए करीब बारह हजार जानवरों का यूज किया जाता है। कुछ टेस्टिंग में जानवरों को दो साल तक हर दिन एक सब्सटेंस दिया जाता है। कुछ एक्सपेरिमेंट में प्रेग्नेंट जानवरों को मारना या उनके एम्ब्रियोज पर एक्सपेरिमेंट करना भी शामिल है। Optional test three, reuse, reduce और रिसाइकल का यूज किया जाता है। इनमें ना तो जानवरों की नंबर कम की जाती है और ना ही उनको दिए जाने वाले दर्द को कम किया जाता है। कई कॉस्मेटिक टेस्ट आमतौर पर चूहों, खरगोशों और गिनी पिग पर किए जाते हैं। ये स्किन और आंखों से रिलेटेड होते हैं। इन्हें सिर्फ स्किन पर रगड़ा जाता है और बिना कोई पेन किलर दिए आंखों में डाला जाता है। तो इस वीडियो के बारे में आप क्या सोचते हैं, कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं और इसी तरह के वीडियो के लिए जुड़े रहिए HealthLive के साथ।